दोस्तों, आज 23 मई 2022 को Tamilnadu Petroproducts लिमिटेड के क्वार्टर फोर के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ साथ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने तीन रुपये प्रति इक्विटी शेयर का Final Dividend भी रिकमेंड कर दिया है। अगर हम लोग इस डिविडेंड को इस शेयर के फेस वैल्यू जो दस रुपये प्रति इक्विटी शेयर है इससे कंपेयर करें तो ये डिविडेंड तीस परसेंट है। लेकिन अगर इस डिविडेंड को आज के क्लोजिंग के प्राइस जो एक सौ तेरह रुपये पंद्रह पैसा है इससे कंपेयर करें तो ये डिविडेंड 2.65% है। कंपनी को इस डिविडेंड की अप्रूवल शेयर होल्डर से आने वाली एजीएम में लेनी है। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं except earning per share. Quarter four में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, इसमें ये दोनों फिगर को ऐड करने की ज़रूरत है क्योंकि यहाँ ये रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है, ये अदर ऑपरेटिंग इनकम है। तो जब इन दोनों इनकम को हम लोग ऐड करते हैं तो क्वार्टर फोर में ये लगभग 435 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये चार सौ उनचास करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 350 करोड़ के आसपास था। तो टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 24% की बढ़त है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये 3% गिरा है। क्वार्टर फोर में टोटल इनकम चार सौ उनचालीस करोड़ तिरसठ लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये चार सौ तिरपन करोड़ अंठावन लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये तीन सौ तिरपन करोड़ सत्तर लाख था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 24% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 3% गिरा है। क्वार्टर फोर में profit before tax and before exceptional item चौंतीस करोड़ छियानवे लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये तिरसठ करोड़ इक्यानवे लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये छियासठ करोड़ चौबीस लाख था। तो profit before tax and exceptional item में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग सैंतालीस परसेंट की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग तैंतालीस परसेंट गिरा है। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में इस क्वार्टर में काफ़ी कमी हुई है, इसका मतलब इस कंपनी के ऑपरेशनल एक्सपेंसेस काफ़ी बढ़ गए हैं। क्वार्टर फोर में नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 25 करोड़ के आसपास है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 48 करोड़ 20 लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये तिरसठ करोड़ इक्यासी लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग इकसठ परसेंट की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग 48% गिरा है। तो आप देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पैट में इकसठ परसेंट की कमी कैसे हो गई। यहाँ आप देखिए प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में एक्सेप्शनल गेन हुआ है और ये गेन 24 करोड़ तिहत्तर लाख का है। अगर हम लोग इस गेन को हटा दें तो क्वार्टर फोर का जो पैट आएगा वो लगभग उनचालीस करोड़ के आसपास होगा। तो अगर इस फिगर को कंसिडर करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पैट में 36% की कमी हुई है।
क्वार्टर फोर में इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर दो रुपये अठहत्तर पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये पाँच रुपये छत्तीस पैसे था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये सात रुपये नौ पैसे था। तो अर्निंग पर शेयर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग इकसठ परसेंट की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये अड़तालीस परसेंट गिरा है। तो आप देखिए ईपीएस में भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इतनी ज़्यादा गिरावट की वजह वही एक्सेप्शनल आइटम है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन लगभग नौ परसेंट है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये लगभग पंद्रह परसेंट था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में तो ये लगभग बीस परसेंट था। तो आप देखिए ऑपरेटिंग मार्जिन में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर कितना ज़्यादा दबाव है। तो हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का revenue from operation year on year basis पर तो बढ़ा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये गिरा है। और इस कंपनी का पीबीटी, पैट, ईपीएस और मार्जिन इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है। तो मुझे इस कंपनी का रिजल्ट अच्छा नहीं लग रहा है। अब हमें ये देखना है कि कल मार्केट ओपन होते ही ऐसे रिजल्ट का इस शेयर के प्राइस पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।